So welcome, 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 welcome everyone to this revision session of SA 320, that is materiality in planning and performing an audit. सारे बच्चे सबसे पहले बताओ सर इसका नाम 320 क्यों है? मैंने कहा 320 नहीं है, 32 ही है। बत्तीसी का क्या मतलब होता है? हम अपनी बत्तीसी से फूड के मटेरियल को चबाते हैं तो कहीं ना कहीं उससे याद रहेगा SA 320 materiality in planning and performing an audit. Planning का क्या मतलब है? जब आप ऑडिट प्लान कर रहे हो तो आपके पास मटेरियलिटी रेडी होनी चाहिए कि कौन से एरियाज मटेरियल है, किन पे हमको फोकस करके चलना है। प्लस परफॉर्मिंग एन ऑडिट का क्या मतलब है? जब हम अपने ऑडिट प्रोसीजर्स करेंगे, जब हम अपनी सैंपलिंग वगैरह करेंगे तो हमें मटेरियलिटी की जरूरत पड़ेगी। क्या ये बात क्लियर है? हाँ सर। अब सर एक बात बताओ, आपने जब आज का चैप्टर स्टार्ट किया तो आपने सबसे पहले बोला कि हम मटेरियलिटी पढ़ क्यों रहे हैं? ऐसे 200 की वजह से। ऐसे 200 ने कहा था एज अ ऑडिटर मुझे रीजनेबल अश्योरेंस लेनी है that financial statements are free from material misstatement. तो ये मटेरियलिटी होती क्या है सर? मटेरियल वो मिसस्टेटमेंट है, मटेरियल वो मिसस्टेटमेंट है which can influence the economic decisions of the user of financial statement, जो कहीं ना कहीं यूजर ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट के इकोनॉमिक डिसीजंस को अफेक्ट कर सकता है। फॉर एग्जांपल मैं किसी एंटिटी को बाय करने जा रहा हूं, जैसे कि मैंने क्या कहा था, मैं रिलायंस को बाय कर रहा हूं, रिलायंस को बाय कर रहा हूं, अरे रिलायंस का शेयर खरीद रहा हूं, तो एक ही बात हो गई, रिलायंस को बाय कर रहे हैं। तो जब मैं रिलायंस को बाय करूंगा तो मेरा जनरली उसके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में कहां ध्यान जाएगा सर? या तो रेवेन्यू पे जाएगा या प्रॉफिट पे। Let's take revenue. अब रिलायंस का रेवेन्यू हमने कितना माना? 1000 करोड़। अब अगर 1000 करोड़ का रेवेन्यू है तो तुम बताओ एज अ इन्वेस्टर तुमको किससे फर्क पड़ेगा? सर देखो 5% ऊपर नीचे होगा रेवेन्यू तो मुझे फर्क नहीं पड़ेगा, बट अगर ये डिफरेंस 5% से ज्यादा हुआ ना, बहुत फर्क पड़ेगा। मेरा हो सकता है economic decision to invest in Reliance बदल जाए। तो तुमने कहा इसकी मटेरियलिटी हो गई 50 करोड़, यानी अगर 50 करोड़ से ऊपर की गलती है तो वो मटेरियल मिसस्टेटमेंट है, क्योंकि मुझे वो अफेक्ट करेगी एज ऑडिटर। क्या ये बात सीखी थी? हाँ सर। अब एक बात बताओ, क्या हम मटेरियलिटी निकाल क्यों रहे थे? To plan and perform the audit, यानी हम अपने ऑडिट प्रोसीजर्स करें, टेस्टिंग करें। तो सबने बोला सर मटेरियलिटी के ऊपर जो जो होगा उसको चेक करेंगे, मटेरियलिटी के जो जो नीचे होगा उसको चेक नहीं करेंगे। बट इसमें आ गया था सर क्या धर्म संकट, इसमें आ गई थी दिक्कत। मैंने कहा दिक्कत क्या थी सर? कुछ ऐसी बदमाश गलतियां हो सकती हैं जो कि खुद अकेले अकेले तो मटेरियल नहीं है, बट जब साथ आ जाती हैं तो वो मटेरियलिटी के ऊपर चली जाती हैं। तो क्या करें? मैंने कहा अगर मटेरियलिटी को नीचे लाओगे तो ये दिक्कत तो कंटिन्यू ही होती रहेगी, क्योंकि हर बार मटेरियलिटी नीचे आएगी, इसके नीचे कुछ गलतियां होंगी जिनको सम करेंगे तो मटेरियलिटी के ऊपर चली जाएंगी। तो हमको एक नीचे वाली अमाउंट तो सिलेक्ट करनी है, बट उसका नाम मटेरियलिटी नहीं रख सकते। क्या रखें? जुगाड़ मटेरियलिटी। यही जुगाड़ मटेरियलिटी का नाम हमने क्या दिया?
परफॉर्मेंस मटीरियलिटी। इसी को हमने कहीं ना कहीं परफॉर्मेंस मटीरियलिटी का नाम दे दिया, यानी परफॉर्मेंस मटीरियलिटी के ऊपर जो भी होगा वो एज अ ऑडिटर आपने चेक करके चलना है। तो परफॉर्मेंस मटीरियलिटी का नाम क्या है? दिस इज द अमाउंट या अमाउंट्स, एक से ज्यादा भी हो सकते हैं, which are set by the auditor less than the materiality for financial statement as a whole. क्यों कर रहे हो तुम ये सब? ताकि एक प्रोबेबिलिटी जो थी कि uncorrected undetected, uncorrected undetected misstatement जो है ये एक्सीड ना कर जाए materiality for financial statement as a whole, इसीलिए हमने परफॉर्मेंस मटीरियलिटी निकाली। क्या ये बात क्लियर है? हाँ सर। अब कई सारे बच्चों ने बोला क्या सर ऐसा भी तो हो सकता है आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में कोई ऐसा आइटम हो जिससे यूजर ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट को फर्क पड़ता है बट वो मटीरियलिटी से कम है। मैंने कहा ऐसा कैसे हो सकता है? तो सबने मुझे एक एग्जाम्पल बताया पेटेंट का। सबने कहा सर हो सकता है एक एंटिटी में पेटेंट है, भले ही उसकी वैल्यू मात्र 5 लाख रुपए है, बट क्योंकि ये एंटिटी के लिए इंपॉर्टेंट है तो यूजर का अटेंशन इस पे जाएगा। फिर हमको एक नया कॉन्सेप्ट समझ आया क्या, कि पर्टिकुलर एबीसीडी के लिए, पर्टिकुलर एबीसीडी के लिए हम एक लोअर मटीरियलिटी भी निकाल सकते हैं। तो हमने सीखा if for a particular ABCD, ABCD मतलब account balance, class of transaction, disclosure, अगर कोई ऐसी मिसस्टेटमेंट है जो मटीरियलिटी से कम है and it affects the user of financial statement, then you can determine a different materiality. आप उसके लिए एक लोअर मटीरियलिटी निकाल सकते हो। क्या ये बात समझ आई? हाँ सर। जब मैंने बोला इसके लिए मटीरियलिटी डिफरेंट निकलेगी तो क्या इसके लिए परफॉर्मेंस मटीरियलिटी भी डिफरेंट निकलेगी? बिल्कुल सही बोल रहे हो। अगर मटीरियलिटी डिफरेंट निकलेगी तो परफॉर्मेंस मटीरियलिटी भी डिफरेंट निकलेगी। क्या यहां तक सारी बातें क्लियर थी? हाँ सर। फिर मैंने आपको एक बढ़िया वाला कॉन्सेप्ट पढ़ाया सर, क्या? एफआरएफ। जो हमारे एफआरएफ होते हैं, कौन है एफआरएफ? Financial reporting framework. इनमें आपको कई बार डिस्कशन अबाउट द मटीरियलिटी मिलेगी। सर ये डिस्कशन अबाउट द मटीरियलिटी क्या बात करती है? What, how, how. What का क्या मतलब है? मटीरियल मिसस्टेटमेंट वो है which can influence the economic decision of the user of financial statement. तो ये व्हाट तो आ गया समझ। हाउ का क्या मतलब था? It is based on the management judgement, judgement about two things. Sir दो चीजें क्या थी? Affection and needs. Come on, affection and needs, दो बार और बोल दो, अफेक्शन एंड नीड्स, यानी एक यूजर की जो डिसीजन है क्या ये सिर्फ साइज पे डिपेंड करता है मिसस्टेटमेंट की या नेचर पे भी? सर दोनों पे। ये कहता है हमारा जो डिसीजन है it is affected by the nature, size और बोथ। सर नेचर, नेचर वाला एग्जांपल देके बताओ। सपोज अगर कोई 1 लाख रुपए का फ्रॉड हुआ तो भले ये मटीरियलिटी जो थी 50 करोड़ उससे बहुत कम है, बट क्या 1 लाख रुपए के फ्रॉड को भी डिस्क्लोज करना चाहिए? हाँ सर करना चाहिए। तो ये कहता है materiality is affected by both nature, size और बोथ। सर नीड्स का क्या पॉइंट था? आप किसकी इंफॉर्मेशन नीड्स के हिसाब से मटेरियलिटी निकालते हो? चिंटू की, पिंटू की या सबकी? सर सबकी। जो कॉमन फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन नीड्स है, जो कॉमन फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन नीड्स है, उसके हिसाब से ही मटेरियलिटी निकाली जाती है। तो बस आपने यही तीन बातें ध्यान रखनी थी, व्हाट, हाउ, हाउ। व्हाट का मतलब मटेरियल मिसस्टेटमेंट की डेफिनेशन, ठीक है सर। हाउ, हाउ का क्या मतलब था? Judgement about the affection, judgement about the common financial information needs. क्या ये पॉइंट क्लियर है? हाँ सर, तीन नंबर जेब में, बहुत बढ़िया। अब इसके बाद मैंने आपको क्या बोला था सर, क्या जब भी मटेरियलिटी निकालनी है एज अ ऑडिटर आप क्या क्या चीजें अज्यूम करके चलोगे। सबसे पहली चीज, जो हमारा यूजर ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट है इसको नॉलेज है, ये एवं ही नहीं है, इसको नॉलेज है। सर नॉलेज किसको लेके? बिजनेस को लेके, उसके ऑपरेशंस को लेके, प्लस इसके अंदर एक विलिंगनेस है, इसके अंदर एक उत्सुकता है कि ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को पढ़े। So knowledge of business and willingness to study. क्या ये पॉइंट क्लियर है? हाँ सर। अब जब ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट पढ़ रहा है, इसको दो बहनों का याद रखना है। सर ये दो बहनें कौन थी? मैंने कहा पहली बहन मटीरियलिटी, दूसरी बहन अनसर्टेनिटी। कम ऑन, पहली बहन मटीरियलिटी, दूसरी बहन क्या थी? अनसर्टेनिटी। मटीरियलिटी वाला पॉइंट क्या था मैं भूल गया, मटीरियलिटी वाला पॉइंट मैं भूल गया। अरे सर कैसे भूल गए, सारा का सारा काम ही तो मटीरियलिटी के हिसाब से हो रहा है, सारा काम। हाँ, जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट बन रहे हैं मटीरियलिटी के हिसाब से, जो उनका ऑडिट हो रहा है मटीरियलिटी के हिसाब से, यानी financial statement are prepared, presented and audited as per the materiality. Oh, uncertainty किस कहां है? अकाउंटिंग एस्टिमेट्स में, कि जो अकाउंटिंग एस्टिमेट का आउटकम होगा it will be different from the estimate. So uncertainty about the accounting estimate, इसमें क्या लगती है? जजमेंट। एंड लास्ट पॉइंट और बता दो, फ्यूचर। हम फ्यूचर को लेके भी अनसर्टेन है, क्या पता कल क्या हो, कल हो ना हो, सर डराओ मत, ठीक है, इधर फोकस करो। So accounting estimates, judgments and the future, इन तीन चीजों को लेके अनसर्टेनिटी ध्यान में रखेंगे। एंड लास्ट पॉइंट क्या था? इन सब चीजों को ध्यान में रख के ये जो बंदा है ये गलत डिसीजन लेगा नहीं सर, रीजनेबल इकोनॉमिक डिसीजन लेगा। तो this is your last assumption that the user of financial statement will take reasonable economic decision. क्या ये सारे पॉइंट्स क्लियर हैं? हाँ सर। तो यही चार बातें आपको ध्यान रखनी थी। फिर हमने एक टॉपिक डिस्कस किया था सर, क्या ये सारी बातें हो गई? हाँ सर ये बातें हो गई। फिर मैंने आपको ये पॉइंट बोला था, इसको एमसीक्यू पॉइंट ऑफ व्यू से ध्यान रखना। कोई भी ऐसा आइटम है इनकम का या एक्सपेंस का which is greater than bracket open, bracket open में क्या लिखेंगे? वन परसेंट ऑफ द रेवेन्यू और rupees one lakh whichever is higher. ये जो अमाउंट निकलेगी इससे ऊपर अगर कोई आइटम है तो उसको अलग से दिखाना। इसी तरह अगर कोई शेयर होल्डर है जिसके पास greater than, come on, greater than equal to नहीं बोला, greater than five percent of the total shares है, उसके नंबर ऑफ शेयर्स अलग से दिखाओ। ये एमसीक्यू में आईसीएआई पक्का पक्का पूछता है। फिर इसके अलावा क्या था पॉइंट? मैंने कहा तो सारे टॉपिक खत्म होने वाले हैं। सर एक बात बताओ, एक बात बताओ, बेंचमार्क करके एक टॉपिक पढ़ा था, हाँ।
कौन याद आता है बेंचमार्क पढ़ के? रिलायंस, रिलायंस के फाइनेंशियल स्टेटमेंट। यानी बेंचमार्क चूज करना it is a professional judgement. मेरी मर्जी में किसी को भी बेंचमार्क बनाऊं, ठीक है, कोई मुझे फोर्स नहीं कर सकता, it is my professional judgement. अरे सर प्रोफेशनल जजमेंट लगाते वक्त कुछ फैक्टर्स कंसीडर करोगे नहीं करोगे? हाँ करेंगे। बताओ क्या क्या फैक्टर है। तो सबसे पहले बोलो रिलायंस के फाइनेंशियल स्टेटमेंट यानी elements of the financial statement. Element में क्या आता है? बैलेंस शीट वाले item, assets, liabilities, capital. PNL वाले आइटम, पीएनएल में क्या आता है? इनकम और खर्चे, रेवेन्यू और एक्सपेंसेस। बस ये पांच आइटम लिखो। अब एक बात बताओ, रिलायंस में तुम्हारा फोकस कहां है? अंबानी जी पे। तो फोकस वाला पॉइंट क्या था? Items on which the attention of the users is focused on, ये पॉइंट भी हो गया। अब जब तुम्हारा फोकस अंबानी जी पे, तो अंबानी जी की किस पे दिक्कत आई थी? पहले अंबानी कौन है सर? ओनर है। तो आपने बोलना है सर क्या ओनर वाला point, ownership structure and the way it is financed, debt और इक्विटी। इसमें फोकस कहां जाता है? अगर डेट ज्यादा है, आपने ज्यादा लोन लिए हैं, ज्यादा लोन लेने के लिए क्या गिरवी रखा था? एसेट्स गिरवी रखे थे। So people will be focusing on the assets and the charges which have been created on them. अब ओनर की किस पे दिक्कत आई थी? लाइफ पे दिक्कत आई थी। तो लाइफ वाला पॉइंट था नेचर ऑफ द एंटिटी, ये अपनी लाइफ साइकिल में कहा है, क्या ये स्टार्टअप है, ग्रोथ फेज में है या मैच्योर्ड एंटिटी है। So nature of the entity where it in is life cycle, उसको भी ध्यान रखेंगे। एंड लास्ट पॉइंट क्या था? जैसे ही इनकी लाइफ साइकिल पे दिक्कतें आई, रिलायंस का शेयर झूलने लगा, उसको क्या कहते हैं? वोलेटिलिटी ऑफ द बेंचमार्क। तो पांचों के पांचों पॉइंट्स डन डना डन डन। क्लियर है? क्लियर है सर। अब ये जो बेंचमार्क है कुछ भी हो सकता है, कोई पीएनएल का आइटम यानी प्रॉफिट बिफोर टैक्स, इसके पीछे क्या आता है? ग्रॉस प्रॉफिट, उसके पीछे रेवेन्यू। पीएनएल हो गया, बैलेंस शीट ले आओ, बैलेंस शीट में एसेट्स माइनस लायबिलिटी क्या निकला? कैपिटल निकला। ठीक है, इधर से एसेट माइनस लायबिलिटी डाला, इधर से क्या निकला सर? इधर से कैपिटल निकली। मैंने कहा कैपिटल का मतलब है इक्विटी या नेट एसेट्स। डन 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 डन। हाँ सर। अब ये बेंचमार्क उठाओगे कहां से? तीन ऑप्शन है, पिछले साल के, इस साल के अब तक के, या फोरकास्ट से। कम ऑन, थ्री टाइम पीरियड्स में ट्रेवल करो मेरे साथ। या तो पिछले साल के पास्ट पीरियड्स, या इस साल के अब तक की जो इंफॉर्मेशन है, या फिर बजट्स या फोरकास्ट। इन तीनों में से कहीं से भी तुम उठा सकते हो इस इंफॉर्मेशन को। क्योंकि हमने पुरानी इंफॉर्मेशन उठाई है तो मटेरियलिटी चेंज भी करनी पड़ेगी। तीन रीजन मटेरियलिटी चेंज करने के, सर कुछ नया है दो चीजें चेंज हो गई, कुछ नया है दो चीजें चेंज हो गई। मैंने कहा नया क्या है? नई इंफॉर्मेशन है। यानी एंटिटी ने जो, हमने जो मटेरियलिटी निकाली थी वो you can say draft financials में निकाली थी, एंड अब क्योंकि नए फाइनेंशियल्स आ गए हैं तो मटेरियलिटी चेंज हो गई है। ओ, चेंज क्या हुआ है? ऑडिटर की understanding changes in the circumstance. Auditor की अंडरस्टैंडिंग और changes in the circumstance, auditor की अंडरस्टैंडिंग क्यों चेंज हुई? क्योंकि उसने फर्दर ऑडिट प्रोसीजर्स करे।
समझा पॉइंट? मतलब उसकी रोमम चेंज हो गई क्योंकि उसने टेस्ट ऑफ कंट्रोल्स करे। तो जो बात हमने सीखी थी कनेक्ट करके, वही बात आपने ध्यान रखनी है। चेंजेस इन द अंडरस्टैंडिंग में सर क्या एग्जांपल दिया था ये कि आपने करे टेस्ट ऑफ कंट्रोल तो पता चला कंट्रोल रिस्क ज्यादा है। अगर कंट्रोल रिस्क ज्यादा है तो मतलब रोमम ज्यादा है। अगर रोमम ज्यादा है तो एक बात बताओ, डिटेक्शन रिस्क को कम करोगे या ज्यादा करोगे? सर ऑब्वियस सी बात है कम करेंगे। एंड डिटेक्शन रिस्क को कम करने के लिए टेस्टिंग ज्यादा करी, एंड टेस्टिंग ज्यादा करने के लिए क्या करें सर? अगर हमको ज्यादा आइटम चेक करने हैं तो मटेरियलिटी को नीचे ले आओ। वेरी गुड, तो मटेरियलिटी को नीचे ले आए। तो बस ये अंडरस्टैंडिंग वाली बात ध्यान रखना। मेन पॉइंट तो यही था, changes in the auditors understanding about the entity as a result of further audit procedure. And third point क्या था? लप्पू सा पॉइंट क्या था वो? Changes in the circumstances of entity, यानी पहले जो बिजनेस खरीद रहे थे अब उस बिजनेस को बेच देंगे, अब उस बिजनेस को बेच देंगे, यानी decision to sell the business. Clear है? क्लियर है सर। इसके बाद डॉक्यूमेंट द मटीरियलिटी, जो भी मटीरियलिटी का नाम आता है ना डॉक्यूमेंट कर दो। मतलब materiality for financial statement, materiality for particular ABCD, performance materiality में मटीरियलिटी आता है, हाँ उसको भी डॉक्यूमेंट कर दो, और अगर इनको चेंज किया तो उसको भी डॉक्यूमेंट कर दो। बड़ा ही सिंपल था सर ये तो। Last point, materiality and audit risk. क्या आप मटीरियलिटी एंड ऑडिट रिस्क को सिर्फ प्लानिंग स्टेज पे कंसीडर करेंगे? नहीं सर, हमने क्वेश्चन बैंक किया है, हमने क्वेश्चन बैंक किया, हमको पता है क्वेश्चन बैंक का टेस्ट और अंडरस्टैंडिंग का क्वेश्चन नंबर टू था क्या कि मटीरियलिटी को सिर्फ और ऑडिट रिस्क को सिर्फ प्लानिंग पे नहीं परफॉर्मेंस पे भी करना है। और परफॉर्मेंस करके जब मिसस्टेटमेंट मिलेंगी उसको इवेल्युएशन करते वक्त भी हम मटीरियलिटी को कंसीडर करते हैं कि उसका क्या इंपैक्ट है फाइनेंशियल स्टेटमेंट और ऑडिट रिपोर्ट पे। तो ये बातें भी आपको देखनी है। एंड अगर आईसीएआई एक लाइन लिख के दे दे materiality and audit risk are considered throughout audit, तो तुम वो चक्र याद रखोगे? हाँ सर। चक्र क्या था? Identifying and assessing the risk of material misstatement, that is the risk assessment procedure. फिर इसके बाद क्या करते हैं? फर्दर ऑडिट प्रोसीजर। फिर टेस्टिंग करके जो गलती मिलेगी उसको इवेल्युएट करेंगे, वही सेम लाइन कि इसका क्या इंपैक्ट है फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे, क्या इंपैक्ट है ऑडिट रिपोर्ट पे। 14 मिनट्स एंड 33 सेकेंड्स ओनली। और मुझे ऐसा नहीं लगता या मुझे ऐसा प्रतीत नहीं होता कि कोई भी ऐसा कॉन्सेप्ट है जो हमने मिस किया। All the credit goes to you. जिस तरीके से आपने सारे आंसर दिए, पता है पूरी रिवीजन में सारे बच्चे डाल रहे थे। ऑसम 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 ऑसम। मेरे हिसाब से बस एक पॉइंट रह गया था, उसको भी हमने टेक्निक से याद कर रखा था। क्या कुछ ऐसे फैक्टर्स है जो बताते हैं कई बार आपको फाइनेंशियल स्टेटमेंट के कंपैरिजन में लोअर अमाउंट ऑफ मटेरियलिटी देखनी होती है, तो उसका पॉइंट क्या था? New industrial law. New industrial law का क्या मतलब था? कोई नया बिजनेस लिया जिसपे लोगों का अटेंशन है उसको दिखाओ। इंडस्ट्री का क्या मतलब था? अगर इंडस्ट्री के कोई डिस्क्लोजर है तो वो दिखाओ, जैसे फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में R and D cost. And law का मतलब क्या था? Law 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 regulation FRF कहता है दिखाओ तो दिखाओ। इस पे भी क्वेश्चन था टेस्ट और अंडरस्टैंडिंग का क्वेश्चन नंबर वन।
बहुत बढ़िया सर, बहुत बढ़िया। एंड आखिरी में आज का सुविचार। सर आज का सुविचार क्या है? जो आपकी आदतें हैं ये समय के साथ बनती है, चाहे अच्छी हो या बुरी। तो हम क्या करेंगे? अच्छी आदतें बनाएंगे। Got it, got it sir. So that's all for today, that's all for right now. इसी तरह खुशी खुशी मन लगा के पढ़ते रहे, खुशी से बढ़ेंगे तभी आगे बढ़ेंगे। Have an awesome day ahead. हमें राही ऑडिट के फिर मिलेंगे चलते चलते।